Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए आज क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं कि आज वो क्या सोच रहे हैं और क्या फील कर रहे हैं। ओके, सो बॉटम पर हमें नज़र आ रहा है knight of pentacles. Oh wow, knight of pentacles. So maybe आपके पर्सन बहुत स्लो चल रहे हैं इस कनेक्शन में, या फिर उन्हें बहुत ज़्यादा टाइम चाहिए है। The high priestess, the magician, बहुत स्मार्ट, बहुत शार्प इंसान है, इंटेलिजेंट हैं और आप भी। Knight of swords, ace of swords, three of wands, seven of wands. तो यहाँ पे Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, ये स्टार साइंस बहुत स्ट्रांगली हैं। बॉटम पर हमारे पास एस ऑफ पेंटिकल्स है, उससे भी नीचे द वर्ल्ड है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स है, seven of swords. So I feel जैसे ये इंसान आपको क्लैरिटी देना चाहते हैं, <clears throat> कुछ डिस्कस करना चाहते हैं आपसे इम्पॉर्टेंट, और फिर एस ऑफ पेंटिकल्स के साथ ये इंसान आपको कुछ ऑफ़र करना चाहते हैं। May be relationship, may be कुछ लोगों का रिलेशनशिप नहीं बन रहा या रिलेशनशिप प्रोग्रेस बहुत स्लो कर रहा है और मुझे लगता है कि ये इंसान कुछ आपको ऑफ़र करना चाहते हैं जिससे रिलेशनशिप जो है वो आपका ज़रा तेज़ी से प्रोग्रेस करेगा, if that makes sense. So I feel कि ये इंसान आपको कुछ क्लैरिटी देना चाहते हैं। I also feel कि पहले ये इंसान आपके लिए ऐसा फील नहीं करते थे जो अब करते हैं, यानी जब शुरू में आपका कनेक्शन बना, I feel उतने सीरियस नहीं थे जितने अब सीरियसली वो इस कनेक्शन के बारे में सोचते हैं या जो अब उन्होंने इस कनेक्शन के बारे में सोचा है। सो, पहले वो इतना सीरियसली इस कनेक्शन के बारे में नहीं सोचते थे, सो, इसीलिए अब वो आपको ये ऑफ़र देने जा रहे हैं ये एस ऑफ पेंटिकल्स के साथ। पहले वो इतना सीरियस होकर नहीं सोच रहे थे, बट अब वो ये सोच रहे हैं कि वो उनको वाकई ये कनेक्शन चाहिए, आप वाकई उनके लिए इम्पॉर्टेंट हो गए हैं और वो फाइट करना चाहते हैं इस कनेक्शन के लिए और गिव अप नहीं करना चाहते हैं इस कनेक्शन पर, चाहे जितने भी लोग इसके अगेंस्ट हों। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे आपके पर्सन एक बहुत शार्प इंसान हैं, बहुत ऑब्ज़र्व करने वाले, कीन ऑब्जर्वर हैं बेसिकली, एक एक चीज़ नोटिस करते हैं, सोचते हैं, डीप थिंकर हैं, बड़ा एनालाइज करते हैं चीज़ों को।
तो उन्होंने इस सारे टाइम में आपको बहुत ऑब्ज़र्व किया, बहुत ज़्यादा आपको परखा और उनको ये फ़ील हुआ कि जैसे आप उनके हर इम्तिहान में पास होते गए, मतलब उनको लगा कि आप बहुत ज़्यादा कंपेटेबल हैं, मतलब जैसा इंसान वो चाहते थे आप बिल्कुल वैसे हैं, मतलब उन्होंने आपको बहुत ऑब्ज़र्व किया और जैसे आज़माया उन्होंने बहुत ज़्यादा आपको डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में, और उनको ये रियलाइजेशन हुई कि आप बहुत बहुत प्योर सोल हैं, आप बहुत मतलब खरे इंसान हैं। और फिर टाइम के साथ साथ आपके लिए उनके दिल में फीलिंग्स बहुत डीप होती चली गईं और बहुत रियल होती चली गईं। और अब ये इंसान इस नतीजे पर आए हैं कि आप उनके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हैं और इसीलिए इंसान आपको ये ऑफ़र देना चाह रहे हैं। और ये सबके लिए डिफरेंट ऑफ़र होगी, कुछ के लिए रिलेशनशिप, कुछ के लिए कोई वादा हो सकता है, बट बहुत रियल ऑफ़र, कोई वादा ऐसे कि मतलब हम ऐसे करेंगे फ्यूचर में, हम ऐसे शादी करेंगे या या हम ये करेंगे, या if you want relationship, maybe friendship चल रही थी आपकी और अब ये इंसान आपको रिलेशनशिप ऑफ़र करने वाले हैं। हो सकता है कि कुछ लोगों की इंगेजमेंट हुई भी थी और अब फाइनली आप शादी कर लेंगे ये इंसान आपके साथ, और हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए आपकी इंगेजमेंट हो जाए। सो हर किसी के लिए ये चीज़ डिफरेंट होगी, जिस भी लेवल पर आप इस वक्त हैं इस कनेक्शन में, उससे अगले लेवल पर जाएंगे। सो, कुछ रियल बेसिकली ये इंसान कुछ सॉलिड आपको ऑफ़र करना चाह रहे हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि उनके दिल में फीलिंग्स आपके लिए अब ज़्यादा डेवलप हो चुकी हैं। शुरू में इतनी ज़्यादा सीरियसनेस नहीं थी, चीज़ों को स्लो लेकर चलना चाह रहे थे, देखना चाह रहे थे कंपैटिबिलिटी है या नहीं, आप दोनों एक दूसरे के साथ केमिस्ट्री बनती है या नहीं, अंडरस्टैंडिंग हो पाती है या नहीं। सो अब उनको ये महसूस हो रहा है कि हाँ, बहुत अंडरस्टैंडिंग भी है, केमिस्ट्री भी है, सो वो चलना चाहते हैं आपके साथ। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.